नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पे। Mithun Rashi May 2021 तीन बड़ी खुशखबरी। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मई माह 2021 के मिथुन राशिफल के बारे में। मिथुन राशि के लोगों के लिए ये मई का महीना कैसा रहेगा और इस मई के महीने में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, कौन सा ग्रह अपनी राशि बदलेगा और कौन-कौन से ग्रह युति करेंगे, क्या योग बनाएंगे और उनका प्रभाव मिथुन राशि के जातकों के दिनचर्या पर कैसा होगा। आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में जानेंगे कि यह मई 2021 का महीना कैसा रहेगा, सब कुछ विस्तार से जानेंगे। मिथुन राशि के जातकों आपके कार्य क्षेत्र के बारे में जानेंगे, आर्थिक क्षेत्र के बारे में जानेंगे, प्रेम जीवन, वैवाहिक जीवन, पारिवारिक जीवन, शिक्षा, स्वास्थ्य के बारे में जानेंगे, आपका दाम्पत्य जीवन, हेल्थ, सभी चीजों के बारे में बारीकी से जानेंगे। बस आप वीडियो के अंत तक आप बने रहिए। आपको इस महीने के कुछ खास ऐसे उपाय भी बताएंगे मिथुन राशि के जातकों, जिसको कर लेने से बेहद ही आपके लिए लाभकारी होगा। तो दोस्तों मिथुन राशि की हम बात कर रहे हैं इस वीडियो में, और यह राशि चक्र की ती, तीसरी राशि है, आ, काल पुरुष की तीसरी राशि है मिथुन राशि, और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि के जो स्वामी होते हैं वह बुध ग्रह होते हैं। बुध का इस महीने में दो बार राशि परिवर्तन होगा और बुध जो है एक मई के दिन से ही बुध का गोचर हो जाएगा, यानी एक मई को बुध का राशि परिवर्तन, आपके राशि के स्वामी का परिवर्तन होगा। बुध मेष राशि से निकलकर वृषभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे, यानी अभी तक आपके लाभ भाव में थे, अब आपके बारहवें भाव पे जाएंगे। और जहां पहले से ही राहु बैठे हुए हैं, अब राहु की युति जब भी बुध के साथ होती है तो कुछ अच्छा और कुछ बुरा दोनों ही तरह के परिणाम परिवर्तन लाती है। जो अच्छे परिवर्तन लाती है वो बहुत ही अच्छे परिवर्तन लेकर आती है, बहुत ही अच्छे होते हैं। इस महीने में कुछ ऐसे योग बन रहे हैं मिथुन राशि के जातकों जो बेहद ही खास रहेंगे, जैसे कि वृषभ राशि में आपके बारहवें भाव पे कई योग बन रहे हैं। तो यहाँ पर चतुर्ग्रही योग बन रहा है, बुध, शुक्र, राहु, सूर्य और चंद्रमा चतुर्ग्रही योग बनेगा और पंचग्रही योग भी बनेगा। यानी कि इन दो योगों के रहने से बेहद ही खास यह मई 2021 का महीना बन रहा है। आपके कार्य क्षेत्र में सबसे ज्यादा बेहतर लाभ देखने को मिलेगा। आपके कार्य क्षेत्र में, आपके कार्य क्षेत्र के हिसाब से देखा जाए तो ये मई का महीना मिथुन राशि के जातकों अच्छा परिणाम देखने को मिलेगा। पहले आपने जो मेहनत किया था उस मेहनत का फल आपको मई के महीने में देखने को मिलेगा, चाहे वो आपने व्यवसाय में मेहनत की हो या आप अपनी नौकरी जॉब में की हो या आप अपने घरेलू जीवन पे हो, आप उसका जरूर आपको फल मिलता हुआ दिखाई देगा मई 2021 के महीने में मिथुन राशि के जातकों।
मई का महीना आपके लिए कई तरह के लाभ लेकर आएगा। आपके बिजनेस व्यापार में, करियर में अच्छे लाभ लेकर आएगा। खासकर आपको विदेश से कोई शुभ सूचना मिल सकती है, विदेशी कंपनियों से जुड़ने का मौका मिलेगा मिथुन राशि के को। और मई 2021 का महीना आपके करियर के हिसाब से देखा जाए तो करियर में उच्च पद की प्राप्ति के साथ सैलरी में वृद्धि के योग बन रहे हैं और ट्रांसफर के योग भी बन रहे हैं, स्थानांतरण के योग बन रहे हैं। तो पहली खुशखबरी आपको किसी मल्टीनेशनल कंपनी से ऑफर आ सकता है नौकरी जॉब के लिए। और दूसरी जो सबसे बड़ी खुशखबरी आपको मिलेगी मिथुन राशि के को मई 2021 के महीने में, वो आपको बिजनेस व्यापार में अच्छी डील कोई फाइनल हो सकती है, इंपॉर्टेंट डील जो कि आपके लिए बहुत ही लाभकारी रहने वाली है। मई के महीने में बिजनेस व्यापार के हिसाब से अच्छा रहेगा। अभी तक आपने जो मंदी का दौर झेला या पहले कुछ समस्याओं का सामना किया, वो समस्याएं अब खत्म होंगी धीरे धीरे और धीरे धीरे आपको लाभ होता हुआ दिखाई देगा। 15 मई के बाद तो और बेहतर परिणाम देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पर सूर्यदेव मेष राशि में के बाद फिर वृषभ राशि में गोचर करेंगे तो लास्ट मई में वैसे भी यहाँ पर देखिए कई तरह के योग बन रहे, चतुर्ग्रही योग भी बन रहा है, तो इसका सीधा लाभ होगा मिथुन राशि के जातकों को। रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा। हाँ, एक चीज है कि खर्च बढ़ सकते हैं। खर्च बढ़ने के साथ साथ आपके घर में कोई सदस्य हॉस्पिटलाइज खर्च भी हो सकता है। सेहत का बिगड़ना या सेहत का खराब होना मिथुन राशि के जातकों को आपके चिंता का कारण भी बन सकता है। लाभ तो होगा, पैसे के लाभ तो बने रहेंगे, लेकिन कुछ आपके खर्च भी बढ़ेंगे इस मई 2021 के महीने में मिथुन राशि के जातकों। अगर बात करें आपके घर, घर परिवार की, आपके पारिवारिक जीवन की, तो परिवार के सदस्यों के साथ एंजॉय करते नजर आएंगे, खूब सारा समय व्यतीत करते नजर आएंगे। कुछ धर्म कर्म के कार्य हो सकते हैं, धार्मिक कार्यों का आयोजन हो सकता है, आपके घर में विवाह आदि संपन्न हो सकते हैं और शादी विवाह की चर्चाएं हो सकती हैं या शादी विवाह संपन्न हो सकते हैं। कथा वार्ता यानी धार्मिक कार्यों का आयोजन के साथ साथ धर्म कर्म के कार्य करेंगे, कुछ दान दक्षिणा करते नजर आएंगे मिथुन राशि के जातकों मई के महीने में। आर्थिक स्थिति अगर किसी की बिगड़ी तो उसका हेल्प करते नजर आएंगे मई के महीने में। और स्टूडेंट की बात करें तो स्टूडेंट का अगर पढ़ाई लिखाई पे मन नहीं लग रहा तो गायत्री मंत्र का जाप करें तो बेहतर लाभ मिलेगा। और जितना ज़्यादा आप यहाँ पर पढ़ाई लिखाई पे फोकस करेंगे मिथुन राशि के जातकों, उतना आपके लिए लाभकारी रहेगा मई 2021 का महीना। क्योंकि अगर किसी रिजल्ट आने का इंतजार कर रहे थे तो रिजल्ट आपके फेवर में आता हुआ दिखाई देगा और ये आपके लिए तीसरी बड़ी खुशखबरी होगी, क्योंकि रिजल्ट काफ़ी दिनों से आप बेसब्री से इंतजार कर रहे थे और किसी कारणवश रिजल्ट आपका वेट यानी कि लेट था, तो अब डिले था, लेकिन अब डिले नहीं होगा और बेहतर परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। सेहत को लेकर सावधानी जरूर बरतें, जैसा कि हमने कहा गाड़ी वाहन चलाते समय सावधानी बरतें, वरना चोट चपेट लगने की संभावनाएं मई 2021 के महीने में बन सकती है। तो मिथुन राशि के जातकों मई के महीने में गाड़ी वाहन का प्रयोग कम करें और कोशिश करें ज़्यादा बाहर घूमने फिरने से बचने और ज़्यादा भीड़ भाड़ इलाके में ना जाएं। और देखें अगर हम बात करें आपके प्रेम जीवन की, तो प्रेम जीवन में एक दूसरे के साथ बंधे हुए, रिश्तों में बंधे हुए हैं, एक दूसरे के साथ इंजॉय करते हुए नजर आएंगे और काफी खुशनुमा माहौल देखने को मिलेगा। काफी समय से जो आपके पास समय नहीं मिल पा रहा था, तो अब अपने जीवन यानी आप अपने प्रेम लव पार्टनर को ज्यादा से ज्यादा समय देते नजर आएंगे, उनके साथ बेहतर अच्छे पल महसूस करते नजर आएंगे, खूब इंजॉय करेंगे, उनके साथ मौज मस्ती करते नजर आएंगे। घूमने फिरने का मन बना सकते हैं, लेकिन ज़्यादा घूमने फिरने से बचें। उन्हें कुछ गिफ्ट देने का वादा किया था तो गिफ्ट देने का आप वादा पूरा करते नजर आएंगे मई 2021 के महीने में। मिथुन राशि के जातकों, ये मई के महीना आपके लिए काफी ज्यादा लाभकारी रहेगा। एक तो चतुर्ग्रही योग बन रहा है, इस चतुर्ग्रही योग का सीधा आपको लाभ मई 2021 के महीने में बनेगा। इस प्रकार से आपको लाभ होगा, क्योंकि देखिए कई तरह के लाभ आपको देखने को मिलेगा। एक तो देखिए इस समय हो सकता है आप गाड़ी वाहन का सुख प्राप्त कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट कोई काम जो काफी समय से रुका हुआ था वो काम आपका पूरा होता नजर आएगा। यानी कि पेंडिंग हुए काम, चाहे बिजनेस व्यापार में कोई काम रुक गया था व्यापार को लेकर, या कोई आप जहां जॉब करते हैं, नौकरी करते हैं, कोई बड़ी जिम्मेदारी आपको दी गई थी वो नहीं हो पा रही थी, अब वो मई के महीने में होगा। बॉस आपके काम की तारीफ करेंगे, जो उच्च अधिकारी हैं, वरिष्ठ अधिकारी हैं, वो आपका साथ देंगे। और दाम्पत्य जीवन में खुशहाली है, एक दूसरे के साथ बंधे हुए रिश्तों की डोर को और मजबूत कर रहे हैं। संतान संबंधी समस्याएं दूर होंगी और मई के महीने में संतान की बड़ी खुशखबरी आपको मिल सकती है। मिथुन राशि के जातकों संतान की समस्याएं, संतान की बाधाएं दूर होंगी। और जिनके पास ऑलरेडी संतान है तो संतान अगर आपकी बराबरी है तो आपके कार्यक्षेत्र में आपकी मदद कर सकते हैं, या उन वो अपने जॉब या नौकरी या अपने शिक्षा में बेहतर अंक प्राप्त करते हुए आपका मान सम्मान बढ़ाएंगे। उपाय की बात करें तो यहाँ पर देखिए मिथुन राशि के जातकों मई 2021 के महीने में उपाय के तौर पर आपको विष्णु सहस्त्र स्त्रोत का पाठ करना है और कोशिश करें ये कि आप किसी गरीब निर्धन को वस्त्र का दान करें और जल का दान जरूर करें। मई के महीने में एक घड़ा जरूर रख दें ऐसे जगह पर जहां से यात्रा निकले और जल पिए, उस जल से आपका बड़ा लाभ होगा, क्योंकि जल के बराबर कोई दान नहीं है। तो मई के महीने में जल का दान जरूर करें और पक्षियों को भुने हुए आप जरूर चने डालें और कोशिश करिए कि अपने टेरिस पे या अपने आंगन पे एक कटोरी जल जरूर सुबह शाम रख दें, ताकि गर्मियों में पक्षी जब पानी पिएंगे तो उसका सीधा लाभ आपको मिलेगा। तो ये उपाय, खास उपाय जरूर करें मिथुन राशि के को मई 2021 के महीने में। तो दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करना है, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, उसे शेयर करिए। जय शनिदेव।